हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है jio academy में। mpset का जो एग्ज़ाम मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग लेगा, 9 अप्रैल को आप लोग का एग्ज़ाम होगा। मैंने नोटिफिकेशन का वीडियो बनाया था 25 नवंबर को आप लोग के mpset की डेट डिक्लेयर हुई थी, 9 अप्रैल को 2023 में होगा आप लोग का एग्ज़ाम। तो इसके लिए क्या पाठ्यक्रम रहेगा और कौन-कौन से सब्जेक्ट्स इंक्लूडेड रहेंगे, इस का नोटिफिकेशन जल्द से जल्द जारी हो जाएगा, जिससे कि आपको तैयारी करने में प्रॉब्लम नहीं जाएगी। और इवन जैसे सिलेबस रहेगा और आपका ये भी रहेगा कौन-कौन से सब्जेक्ट इंक्लूड हो रहे हैं, तो उसके अकॉर्डिंग आप लोग तैयारी कर सकते हो। जैसे लॉ का, लॉ में mpset 2018 में नहीं हुआ था, तो आप लोग एफर्ट्स लगाओ, लॉ वाले, एजुकेशन वाले, साइकोलॉजी वाले, क्योंकि पाँच साल के बाद ही फिर से आएगा mpset। अब mpset नहीं आएगा, जो 2023 9 अप्रैल को एग्ज़ाम हो जाएगा, उसके बाद ही पाँच साल बाद mpset आएगा। इस बात का ध्यान रखें। और ख़ासकर साइंस वाले तो और नेगेटिव मार्किंग रहती है सी एस आई आर में, यहाँ नेगेटिव मार्किंग नहीं रहती, यहाँ इजली वे पे आप अपना सिलेक्शन पा सकते हैं, है ना। तो, तो थोड़ी सी मेहनत कर लेंगे। वैसे भी मैं होमवर्क क्लासेस स्टार्ट कर रही हूँ। फर्स्ट डे वाली क्लास तो हो ही गई है अपनी, सेकेंड डे क्लास होगी। मैं बहुत एक, एक हफ्ते से थोड़ा सा मिस कर गई हूँ, कल से स्टार्ट कर देंगे फिर से हम। और सिलेबस जैसे ही आता है तो अपडेट कर दूँगी मैं, और साथ ही साथ में जो सब्जेक्ट इंक्लूडेड हैं उन सब्जेक्ट्स का वीडियो बना दूँगी। जो सब्जेक्ट नहीं इंक्लूडेड है उनके लिए क्या करना होगा ये बता दूँगी। ये देखो क्या करना, जैसे लॉ वालों का सब्जेक्ट इंक्लूड नहीं रहेगा, ये तो hundred and ten, ten percent तय है। यदि होता तो बहुत अच्छी बात है। एजुकेशन वालों का नहीं होगा, यदि होता तो बहुत अच्छी बात है। साइकोलॉजी का और भी दो तीन सब्जेक्ट्स ऐसे हैं जिसमें परेशान हो रहे हैं सभी लोग। देखो मैं टेक्निकल वालों का इसलिए नहीं कह पा रही क्योंकि टेक्निकल वालों का शायद ही ये इन लोग इंक्लूड करेंगे, जैसे जिसने सिविल इंजीनियरिंग से करी है या कि फिर एम टेक करा है, बहुत सारे सब्जेक्ट्स जैसे ई सी है ना, बहुत से ऐसे ब्रांच होते हैं जिससे करते हैं, तो यदि उनसे करा है तो वो गेट के थ्रू ही उन लोग का सिलेक्शन होता है। और आप लोग चाहो तो टेक्निकल वालों का एक अलग करवा लो, ये भी करवा सकते हो कि विधानसभा चुनाव है, आप जो कहोगे वो करेंगे। बस यही है कि आपकी संख्या ज़्यादा होनी चाहिए। जब भी आप अपनी कोई बात रखते हैं तो, तो जितनी यूनिटी होगी उतना जो है लोग आ, मतलब जल्दी काम करेंगे, नहीं तो सरकार भी सो जाएगी और आप भी सो जाएँगे, यार कैसे, हम तो एक ही हैं, हम कैसे कर पाएँगे। इसलिए यूनिटी इकट्ठा करो और फिर देखो काम होगा क्यों नहीं होगा। और क्योंकि मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि ये लास्ट चांस है, लास्ट चांस लेके पाँच साल के बाद कौन कहाँ रहता है क्या करता है पता नहीं है ना। तो यदि अभी नोटिफिकेशन आ जाता है तीस दिसंबर के पहले पहले तक मुझे लगता है नोटिफिकेशन आ जाएगा, क्योंकि क्या होता है कि एक समराइज़ करना पड़ता है कि आपने क्या क्या किया है 2022 में, क्या क्या किया है आपने, मतलब आयोग को एक नोटिस मतलब वो करता है, देता है, सभी को बताता है कि हाँ हमने ये ये काम किया है है ना? तभी तो आयोग को पैसे देते, पेमेंट देती है सरकार। अदरवाइज़ ऐसे पेमेंट नहीं मिल जाता। जब तक आप कुछ काम दिखाओगे तभी ना। तो ये एक सूची जारी करेंगे, ये सारा कुछ ही क्या सिलेबस रहेगा, कितने सब्जेक्ट इंक्लूडेड हैं। और जैसे नहीं होता है तो आप क्या करना, सबसे पहली बात आयोग के पास जाना, एक एप्लीकेशन लिखना कि सर विधि, सर एजुकेशन, सर साइकोलॉजी, जो भी जितने, जो भी सब्जेक्ट्स हैं आपके, यूनिटी बना करके चले जाना, लेटर देना। आयोग बोलेगा कि नहीं हमारे पास सिर्फ इतने ही सब्जेक्ट का आ, आ, मतलब अप्रूवल मिला है। तो बोले कोई बात नहीं, आपने आयोग को दिया, दो बार दिया, तीन बार दिया, फिर आप जाओ हायर एजुकेशन, ठीक है, हायर एजुकेशन पे एक एप्लीकेशन लिखो जिसमें जितने भी कैंडिडेट, जैसे एजुकेशन के बहुत सारे कैंडिडेट होंगे उनसे साइन करवा लो, और जैसे लॉ वाले हैं तो उनसे साइन करवा लो, मतलब अलग अलग एप्लीकेशन देना, मतलब एक ही एप्लीकेशन से लॉ वाले अलग एप्लीकेशन देंगे, साइकोलॉजी वाले अलग, और और कौन से एजुकेशन वाले अलग। तो और हाँ जियोलॉजी वाले भी हैं, लेकिन उनमें वैकेंसीज कम आती है, इसलिए जियोलॉजी वालों को ज़्यादा मतलब हाँ यदि आपने एफर्ट्स लगाओगे, क्योंकि कैंडिडेट्स भी नहीं मिलते ज़्यादा जियोलॉजी में, भू भूविज्ञान में, तो उसका तो मैं कुछ नहीं कह सकती हूँ, लेकिन इसमें तीन चार सब्जेक्ट ऐसे हैं जो एफर्ट्स लगाए जा सकते हैं। फिर यदि हायर एजुकेशन वाले बोलते हैं यार आ, नहीं हमें तो सरकार ने या अप्रूवल ने इतना ही भेजा है, तो आप ये कर सकते हो, फिर आप उच्च शिक्षा मंत्री से मिल सकते हो, ज्ञापन दोगे तो अच्छा रहेगा। अभी भी समय है, जैसे नोटिफिकेशन आता है आप पढ़ना कि आपका सब्जेक्ट इंक्लूडेड है या नहीं है, और नहीं होगा तो फिर तुरंत आप ये काम करना है। पूरी प्रोसेस जो बता दी है उसको अच्छे तरीके से सुनना है, ठीक है ना, और उसके अकॉर्डिंग काम करना है। आप ये बोलना कि जो है बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो एजुकेशन से आ, मतलब एम एड करा है या कि फिर साइकोलॉजी से एम ए करा है या एल एल एम कर रहा है, इसके बाद एम पी सेट नहीं होता है तो यदि विधि में मतलब लॉ में यदि वैकेंसी आती है असिस्टेंट प्रोफेसर की, एजुकेशन में आती है और साइकोलॉजी में आती है, तो बच्चा फिर क्या करे? नेट किसी कारण की वजह से नेट नहीं दे पाया वो, लेकिन सेट की भी तो वो होनी चाहिए ना, मतलब सेट में भी एलिजिबल करो ना, सब्जेक्ट इंक्लूडेड करना चाहिए। तब ये रख दोगे ना तो बात तो थोड़ा सा अलग ही वो बन जाएगा, शायद इंक्लूड हो जाए। देखो अपने एफर्ट्स लगाने हैं और वो तो फिर बात की बात है, इंक्लूड होता है या नहीं होता, ठीक है। ये देखो ये सब शब्दों में लिखा, एक बार मैं फिर से पढ़ा पढ़ा। आगामी राज्य पात्रता परीक्षा के अद्यतन पाठ्यक्रम के संबंध में सूचना, आगामी राज्य पात्रता परीक्षा जिन विषयों में आयोजित की जाएगी उन विषयों का अद्यतन पाठ्यक्रम मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग वेबसाइट पर शीघ्र ही जारी किया जाएगा। एक बात और बता रही हूँ कि ये जो जो सिलेबस होगा वो हूबहू दो हज़ार अठारह का ही सिलेबस होगा। थोड़े बहुत चेंजेस होंगे तो मैं अपलोड कर दूँगी, वीडियो बना दूँगी, तो आप वो देख लेना, ठीक है। और हाँ, ओल्ड पेपर ज़रूर देख लेना, चाहे चाहो तो एम पी एस सी की साइट से डाउनलोड कर लेना या कि फिर jio academy में देख लेना। असिस्टेंट प्रोफेसर का भी सिलेबस का वीडियो, ओल्ड पेपर का वीडियो, सभी का वीडियो बनाया जा चुका है। जो जो मैंने कहा है उस बात का ध्यान रखना है, क्योंकि फिर बाद में दिक्कतें जाएगी, फिर रोना रोगे यार हम लॉ में तो था ही नहीं, एजुकेशन में तो था ही नहीं, हम क्या करते फिर, हम कैसे, क्योंकि देखो उस बार विधि से लॉ से असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती हुई थी, लेकिन सेट नहीं हुआ था, ठीक है। तो इस बार कोशिश कर रहे हैं आप लोग कि लॉ के लिए, एजुकेशन के लिए, साइकोलॉजी, मैं बार बार इसलिए बोल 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 रही हूँ क्योंकि मेरे पास बहुत सारे लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं कि मैडम हम क्या करें, हम उसके लिए, हम उनके लिए सोल्यूशन बता रहे हैं, ठीक है। और मेरी बात यही रहती है कि कि आप लोगों तक बात पहुंच जाए और उस बात पर आप अमल करो, ये रहता है मेरा, ठीक है ना। ऑल the best सभी को।